असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब लोग आज मैं जो आपको रेश्पी बनाना बता रही हूं बच्चों की most favorite रेश्पी है बच्चे इसको बहुत शौक से खाते हैं आज मैं आपको बचों के लिए फ्राइड स्टिप्स बनाना से खा रही हूँ चिकन मैंने चिकन ब्रेस यूस किया है इसमें मैंने तक्रीबन आदा किलो चिकन ब्रेस लेकर उसको वश करके उसको मैंने फिंगर कट में कट कर लिया है ये देखें इसको खुशक कछे से करके कॉण फ्लॉव यूज करी हूं मैं तू टेबल स्पून ब्रेड क्रम यूज करी हूं तक्रीबन एक प्याली दूद में यूज करी हूं हाफ कप अब हमने चिकन को गोश कर दिया हुआ था अब हम इसमें इसको मैरीनेट करेंगे हमने काली मेज हम इसको अच्छे से एड कर देंगे और आपके हैंड जू है अच्छे से वाश होने चाहिए और हम इसको अच्छे से हैंड से ही मिक्स कर देंगे इसको तक्रीबन हम लोग एक से दू घसे के लिए मैरीनेट करके छोड़ देंगे देखे हमने इसको मैरीनेट कर लिया हम इसमें सॉल्ड ब्लैक पेपर और होट सॉस लगाके इसको रख दिया था तक्रीबन दू घसे के लिए अब हम इसको इसके लिए बनाएंगे हम इसमें एक बॉल में एक को तोड़ेंगे और सकचे से लूँ और हाफ कप ये थंडा मेहने दूद लिया है इसको हम इसमें एड कर देंगे और हम तकरीबन वन पिंच इसमें क्योंकि और उसके अंदर सॉल्ट एड है तो हम इसमें बस वन पिंच एड करेंगे और इसकोचे से हम मिक्स कर देंगे हमने अंडी का मिक्स्टर बनाता रख लिया था अब हम दो प्लेट्स देंगे एक प्लेट में हम यह मैदा और कॉन फ्लार है इसको मिक्स कर देंगे और एक प्लेट में हम ब्रेड क्रम्स को निकाल लेंगे अब हम इसको पहले मैदा और कॉन फ्लार का जो हमने बनाया है मिक्स्टर हम इसमें कोट करेंगे उसके बाद हम एग में और पिर हम ब्रेड क्राउंस में फिर से हम एक श्रिप लेंगे इसको हम मैदे में कोट करेंगे फिर एग में और फिर ब्रेड करम्स में अच्छे से इसको प्रेस करेंगे आप इसको डबल कोट भी कर सकते हैं इसको दुबारा से पीट भी कर सकते हैं हम इसको एक प्लेट में रखे जाएंगे और फिर इस तरह से हम सब को इसी तरीके से कोट करके रख लेंगे देखें ओयल गरम हो चुका है अब मैं यह जो पहले से मैंने कोट करके सबको मैंने रख लिया था मैं इसको एक एक साथ साथ फ्राइ करूंगी यह देखें आज को हम थोड़ा सा मीडियम कर लेंगे क्योंकि अगर बहुत लोग इठ हुई तो यह बहुत ज्यादा नर्भ हो जाएंगे और वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे ठीक है यह साथा कम इनको डालते जाएंगे यह देखें करें देखें एक साइड से फ्राय हो गया अब हम इनको निकाल लेंगे अब हमाले यह अच्छासे गोल्टन फ्राय हो गया है आप हम इनको निकाल लेंगे इसी तरह से जो बगशंग तो ज़िए अब कर दो जाएंगे बाकी रहे गए उनको भी हम फ्राइए कर लेंगे देखें कितनी अच्छी और क्रिस्पी हमारी जो है स्ट्रिप्स रेडी हैं और यह बच्चे बुखा शॉप से खाते हैं आप ट्राइए करें और मुझे जरूर फीडबेग दें आपको यह कैसी लगी है और जैसे सर्दिया है तो ऐसी चीज़े फ्राइड जो है वो बहुत ज्यादा घर पर यूज होती है अगर मेरी वीडियो आप पसंद कर रहे हैं तो प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर जी तो आपको मेरी रेस्पी कैसी लग रही है प्लीज मुझे फीडबेक जरूर दीज़ेगा और अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लग रही है तो प्लीज इसको लाइक भी जरूर करिएगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करिएगा और अपने फैमली फ्रेंड्स के एक नियू रेस्पी के साथ आप से दुबारा मिलूंगी बहुत जल्द इंशाला तला तब तक के लिए अल्ला हाफिज